निर्माण प्रबंधन साइट पर निर्माण प्रबंधन के कुछ मुख्य पहलू कारे की योजना बनाना अपने कारे कारेपूर्ती की समय सीमा और उपलब्द संसाधनों की आवशक्ताओं का पता लगाकर एक कारे योजना बनाएं बजट और लागत नियंत्रण करना काम का विस्तरद बजट बनाएं जिसमें सामगरी, लेबर, उपकरण और अन्यखर्च शामिल हो बजट का पालन सुनिश्चित करने के लिए पूरे कारे में लागत की देखरेक सही से करें संसाधन प्रबंधन करना कंस्ट्रक्शन मटीरल के सही उप्योग और रख रखाव की निगरानी करें वरकर्स को प्रभावी ढंग से कारे बाटें और उनका प्रबंधन करें गुणवत्ता नियंत्रण करना साइट पर चल रहे काम की गुणवत्ता की जाज करें समस्या की पहचान करें और उसका समाधान करने के लिए नियमेत रूप से कारे की ठीक तरह से जाज करें एक बहतर संचार करना टीम और क्लाइंट के साथ खुला और उचचत संचार बनाएं समय रेखा प्रबंधन करना काम का एक शेड्यूल बनाएं और सुनिश्चत करें कि सभी कारे समय पर पूरे हो सुरक्षा प्रबंधन करना वर्कर्स के लिए नियमित सुरक्षा प्रशिक्षन आयोजित करें क्लाइंट के साथ बहतर संबंध बनाना प्रभावी संचार और अपेक्षाओं को पूरा करके क्लाइंट के साथ एक सकारात्मक संबंध बनाए रखें अगर आप इन सभी बिंदूओं का पालन करेंगे तो एक टीम से अच्छी बहतर उत्पादक्ता निकाल सकते हैं निर्माण शेत्र की बारिकियों और चुनोतियों को समझ कर निर्माण उद्योग में काम करके व्याभारिक अनुभव राप्त करें बिल्डर, बड़े कॉंट्राक्टर, अन्य उद्यमियों सहित निर्माण उद्योग के पेशेवरों के साथ एक नेट्वर्ग बनाएं याद रखें, निर्माण शेत्र एक गतिशील इंडस्ट्री है सफलता के लिए निरंतर सीखना महत्वपूर्ण है एक इच्चुक कॉंट्राक्टर के रूप में व्याभारिक अनुभव और व्याभसाइक कोशल का संयोजन दिर्माण उद्योग में आपकी सफलता में योगदान देगा और आपको एक बहतर कॉंट्राक्टर बनाएगा